सब्सक्राइब कीजिए फूड फटाफट चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटिस्ट वीडियो देखने के लिए सबसे पहले और उनका स्वाद कैसा था तो बने रही है हमारे साथ इस वीडियो में और एक एक करके मैं आपको दिखाऊंगा कि क्या क्या चीज़े लखनाओ में हैं जो बहुत ही जादा फेमस हैं थो सबसे पहले कर्ते हैं कबाब की और कभाब्लों में आगर Pandya कबाब की बात कि जाए तो वह बहुत ही ला-जवाब होते हैं दोस्तों ऐसे कहा जाता है कि कुझे कबाब बनाने के लिए कम से कम 136 मसालों का प्रयोक किया जाता है कितने जादा सॉक्ट है यह देखिया ओहो जैसे दोस्तों कहते हैं कि गलावटी कबाब होते हैं बिल्कुल वही है देखिया आप किस तरीके से उठाते ही टूट गए हैं और मुह में जाते घुलने वाले हैं मुझा पता है आप देख सकते किसरे किसी के तूट रहे हैं तो सबसे पर्दे तो हम ठाली इसी को टेस्ट करके देखने किसका टेस्ट कैसा है काफी दिन वेट किया है दोस्तों इसके लिए मैं हम मैं दालते गूल जा रहे हैं यह देखिया आप किस तरीके से यह सारा का सारा यह तूट जा रहे है और यह रोटी में हमने मिला दिया रोटी के साथ खाके देखने हैं काटेस्ट कैसा है कबाब है वह माउथ में लेते हैं पूरी तरह से इंसॉल्व हो जाता है और मलब और भी कहीं पर खाई है तो वह मुँ में मलब भूलते नहीं यह यहां की खासियत है तो उसन नवाबो की नगरी में बिर्यानी का स्वाथ भी सबसे जुदा होता है चौक में इद्रिस की बिर्यानी का जवाब नहीं इस बिर्यानी को कोईले की आच पर रखे बर्तन में करीब 4 गंटे तक तैयार किया जाता है यह जो चावल हैं वो भी काफी ज्यादा सॉफ्ट है, मिल्कुल आप देख सकते हो किस तरीके से है, और रंगीन तो अबियानी है तो रंगीन तो हो गई बहुत ही बढ़िया दोस्तों सीधा जैसे मैंने मुझे डाला तो इसमें सकसे पहला जो ख्लेवर आया मुझे वो इलाइची का यह था बहुत हो गया और यह देख सकते हैं मटन मटन के पीसे ख्लोस दिखाते हैं थोड़ा आपको यह देख कितना सॉफ्ट है और किस तरीके से तूट रहा है सारा का सारा मटन जो है वो पक चुका है अच्छे से और अब चावल के साथ जो है इसका मदा लिया आई है फोड़ा अब आपको कॉर्मा जैसे कि आप देख से थे हैं मटन कॉर्मा और यह पूरा-पूरा घी है जो उपर है और इसी सिक ग्रेवी है और यह रुमाली रोटी तो इसको भी दिखाते हैं और कॉर्मा को देखे कितना सॉफ्ट है यह मतन देख रहे हो आप किस तरीके से टूट रहा है और इसको हम डिप करते हैं इस तरीके से मतन जो है वो अपनी बोन से सारा अलग हो रहा है इससे पता लगदा है कि मटन कितने अच्छी तरीके से पगाया गया है और ये कितना सॉफ्ट है दोस्तों इतनी बड़िया बिरियानी और मटन कॉर्मा खाने के बाद हम पहुचे राजा की ठंडाई पीने जी हाँ दोस्तों लखनाउ आए तो अगर ठंडाई पीने का मन करे तो राजा की दुकान पर पहुच जाईए यहाँ पर मिलती है दो तरीके की ठंडाई एक जिसमें भांग मिलाया जाता है और दूसरी जो बिना भांग के होती है तो भाई यह हमने तो अभी पूरा लखनाउ भूमना था इसलिए हमने बिना भांग वाली पी दोस्तों हमारे दूसरे दिन की शुरुवात हो चुकी थी और दूसरे दिन हम पहुचे लखनाउ की तीसरी सबसे फिमस चीज खाने जो की थी नहीम की निहारी कुल्चाप तो कुल्चा बहुत ही जादा सॉफ्ट है हाला कि देखने मोटा है मगर अंदर से बिल्कुए सॉफ्टरू ही जटा है तो आप समझ सकते हो कितना सॉफ्ट बना होगा ये बैसिकली की मेरे खाल से कबाब ही है एक तरीके के सीखते ही इसको पकाया गया था और इसको चिकन चिकन है वह बिल्कुल मतलब भूल सा जा रहा है अब देख सकते हों कि यह चिकन तो है यह बट इसको बिल्कुल ही मेरिनेट करके पिला के मतलब अच्छे से पीसा हुआ है और उसको तब बनाया गया है और इसको टेस्ट रहते के साथ और दोस्तों बिरियानी घाने का तो जैसे मैंने पहले भी बोला है आपको कई बार कि हाथ से ही आता है तो इसका टेस्ट लेते हैं हाथ वाह लांक का शीजा शीजा ही टेस्ट आ रहा दोस्तों बहुत बढ़ी है विद्यानी एक बार और लेते हैं मज़दार यह है हमारा मटन लिए और बिरियानी घान दोस्तों मैं चैसे थम्जब आप दोस्तों भर पेट मिहारी खाने के बाद कुछ मीटा खाना तो बनता था और हम पहुंचे चौक पर चौक पर मिलती है मक्षन मलाई जहां दोस्तों जिसे दिल्ली में कई बार दॉलर्स की चाट भी कहा जाता है वह हमने घाई को बढ़ बढ़ी है मलाई का पूरा पूरा टेशो मफ़गी जो साइब देक सक्ते हो बिल्कुं यह भी है बिल्कुल हल्का अच्या यहाज स्टी तरह मता जाता है मथा ने मताई होती है आर उसके बाद जब यह हो जाता है इसके बास चीनी वगाइरा तो इतना बढ़िया पेट पूजा करने के बाद हमने किया थोड़ा सा आराम और शाम होते ही हम पहुंच गए open-air restaurant और दस्तरख्वान में यहां दोस्तों open-air restaurant और दस्तरख्वान लगनव की नौनवज खाने के लिए पहचान जीमानी जाती है इस restaurant में घुसते ही दोस्तों आपको जो खुश्बू मिलती है वावा क्या बोला जाए दोस्तों आपको देखने को सामने के मिलता है बोटी कबाब चिकन तंदूरी गलावती कबाब और ऐसी ऐसी डिशे जिनको देखके ही मुँमें पानी आ जाए तो दोस्तों यहां पर देख सकती हो आपकी चोटी-चोटे मतन के जो पीसेज हैं, उसको बोटी जिसको कहते हैं हम मटन के, वो है, और किस तरीके से ही पुरी ग्रेवी के साथ बनाया हुआ है, आप यहां पर देखी सकते हैं, और साथ में हमने लिया है यह रुमाली रोटी, एक, और यह सालड है कुछ, तो हम यह टेस्ट करते हैं, और देखते है प्रश्म मदा आगया है सच में, बहुत बढ़ी है, और घुभाने का जो मदा है, वो भी बिल्कुल बढ़ा है, वो बिल्कुल दृफरेट है, अभी नौर्स में हम जहां भी कहें हैं, अलग बीस चेस में, उस चे तो बिल्कुल डि Chr fragment है, और जो खाने का मज़ा है वो भी बिल्कुल अलग हो जाता है जब दोस्तों यह हमारा जो बोटी का अब था रोटी वो तो हमने फिनिश कर दिया बड़ा ही टेस्टी था और मज़ा आगे खाके मगर बगल में एक और रेस्टरफवान तो वहां भी चलते हैं और वहां का भी कुछ ट्राई करत चलते हैं तो दोस्तों यहां पर हम बैड़ गए दस्टरफवान में और यहां पर हमने जो आड़र किया है वह हमारा हाफ मटन रोगन जोश और शमी कबाब और एक रोटी तो एक क्यों क्योंकि हम अलड़ी खा चुके हैं तो आपको टेस्ट का जाइका दे दे इस चीज का अब यहां पर आगे वह दोस्तों चूते ही आप देख सकते हो जैसे कि यह मतलब आत्मी नहीं आए रहा तो यह भी एक तरीके गलावटी जैसे गल जाते हैं वही चीजे हैं यहां पर जितने भी कबाब हमने खाए वह सारे के सारे इसी तरीके और कासी जादा गरम है और जाते हैं और टेश्ट करते हैं कि अंब बढया बढ़िया रोमाली रोटी के साथ और इसको अब टेश्ट करते हैं कि अब आए अब वाफ वाफ वद्ध ग्राइब बहुत जीज यह दा करी में चीज खाई हो अब बहुत गीरा और इसमें दनिया का अलक्से फ्लेवर है, खैर मिर्च तो हई है, और धनिया भी आ रहा है, मसाले प्रोपर दीखते हैं, यहाँ पर आप देखें किस तरीके से पुरी ग्रेवी है, तिक बिल्कुल ही, और यह हमारा मटन प्रोगन जोज, यह देखें आप, बोटी देखरें आप, बहुत बहुत है, बहुत बढ़ीया, और ग्रेवी भी काफी ठीक है, तो इसको ट्राइ ओखरते हो, सबसे बहले मैं ग्रेवी च्यक्ता हूं हलका तो, इसको ले ले लेते हैं अख्लेि में, तो बहुत बहुत बढ़ीया, बहुत बहुत का सब बढ़ीया, अधाजित और खोंड tenho यह यह अग यह बधिया यह जोटेस्ट है हराईकिए यह Sacramento कia यह सद्सकान यह क्रीमी सह लग रहा है यह को से शिल्म सपाइस्पी टेस्ट की य७ा थीक का और पनम यह सब तो रोटी मदामें अघ्रकर श्वारी देखसेंas और बहुत जबना और यह सालेड तो सालेड का लट्वी उठालें इसके था अब हो चुका था लखनाओ में हमारा तीसरा दिन और हम निकल पड़ें लखनाओ की गलियों में फिर से कुछ चीज़ों को जाइका लेने और सबसे पहले हम पहुंचे श्री लस्ती पर यहां दोस्तों श्री लस्ती लखनाओ में बहुत ज्यादा पेमस है और यहां की जो लस्ती है वह काफी गाड़ी थी और उपर से जो इसके उपर मलाई डाली गई थी वह भी लाजवाब थी दोस्तो यह देखे आप किस तरीके से रबडी डाली जा रही है और वह भर भर के पूरे का पूरा बड़ा वाला चम्मच जो होता है वह डाला गया है और उसके ऊपर से डाला जा रहा है काजू और किसमेस वावा दोस्तों यह तो मज़ा ही आजाएगा इस लस्ती को पीके तो गोरे बड़ीया तो है शुक्राष। जल्सी अले मुखक को बड़ीया हां, मुखस हें पूराय का त에요 का टेस्ट अप बढ़ए हम लें टाज्य Use of किस्मेस के साथव know orừngि मुखकक तो बहुत है में ल्कए लए हम ऊच्रा से लर्की का टेस्स रहते है और यह दो तो हलका सा खुछबू है गुलाब की और हलका सा खटा पना जैसे लस्ती में होना भी चाहिए खटा बना हलका सा वही बिल्कुल परफेक्ट तो दोस्तों जो अभी हमने लस्ती तो अपनी खतम कर दी बहुत ही बढ़िया ग्लास था हो और हमारा पेड़ भी अलमस् देखने करने का जो हो अँदान गई कि जश्टक है जो सो weary अठहाएक को देख सेंड़ करते हैं और देखते किस हुआ कट के देखाता हूं आपको जो मावै की है और काजू पिस्ता बक्सा डाला हुँसक कि अन्दर शच। करते हैं और देखते किसरी के का इसका तीस है जो मावा है वो काफी ठिक है जर्णा मावा डाला हुआ है और होना भी चाहिक जो छेप देना हमें पान का तोड़ा अंवाइच है जिये दूना जी आप बहुत बढ़िया और कटेस्टी तफी बढ़िया है और मेठा है और खोया जिसरीकिए का होता बई है मगर उपर से लेरिंग की है वह काफी सॉस्ट मलाईगी की हुई है तो दोस्तों पूरे लकनौ का जाइकाल लेने के बाद हम पहुंच गए हैं इस छोटे से स्टॉल पर जहां पर मिलती है कश्मीरी चाहे अब कश्मीरी चाहे मैंने पहले तो पभी ट्राई दीके तो चले अब ट्राई करके देखते हैं देख कैसा है टेस्ट वैसे तो यह पिं लॉंग का अच्छा खासा फ्लेवर आ रहा है और नमकीन चाहे मेरे कहल से इसमें नमक मिलाया जाता है जैसे मैंने पुछा भी था भाईया से कि इसमें क्या क्या डाला जाता है बोलते है काजू भी डाला जाता है इसके अंदर थोड़ा गढ़ा करने के लिए जैसे कि और पूरा मेरे कहने का मतलवी है कि पूरा होते होते हमारे पास हात लग गया यह पान और बिना पान खे लगनौ से जाएंगे तो बहुत गलत बात हो जाएगी तो चलिए पान भी ट्राइ कर लेते हैं यहां का और फिलाल हमने जो पान दिया हो मीठा पान है यहां का उसको और देखते हैं इसका टेस्ट कर सा है वैसे तो लखनओवी पान वी बड़ा फिमस है तो यह भी एक जाईका है लखनों का उसका भी जाईका ले लेते हैं इस डूब हर एक है को बहुत बईदर यह हैं कि जबरदस्था बईया मैं हम ने यह चाहिए तीन दीन वह रहें जो हमने यहां के त्राइक जबर्दस्ते आप लोग भी आईये लखनों और यहां का ज़रूर ट्राइब करिए अंत में हमने यह पांच खाया बहुत मजा आया तो दोस्तों अगर हमाज यह पूरी चीजी लखनों के आप लोगों को बढ़िया लगी तो वीडियो को लाइक करते रहे और शेयर करते रहे क्योंकि उसी चाह को पता लगेगा मदली वीडियो प्रूंस दालेंगे और नोटिफिकरेशन बेल बीजवाद दिए क्योंकि नहीं वीडियो के नोटिफिकरेशन आपको तभी मिलेगी बहुत जल आएंगे नई वीडियो के साथ किसी और जगह पर सब तक के लिए बाए ब